नमस्कार मेरे चीतो, मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका paper hacker channel में, और मैं आपको करवा रहा हूं army clerk और जो स्टोर कीपर हैं उसके प्रैक्टिस सेट्स। तो जिस जिस लड़के ने या जिन जिन लड़कों ने जो रेस निकाल दी है वो हमारे साथ डेली लाइव आकर सात बजे तैयारी करेंगे और पेपर निकालने की गारंटी मैं दिलवाऊंगा। आप बस मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। पचास के पचास प्रैक्टिस सेट अगर आपने लगा लिए तो गारंटी देता हूं कि आप पेपर को फाड़ दोगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हमारा प्रैक्टिस सेट। आपके लिए दो प्रैक्टिस सेट मैं करवा चुका हूं। ये हमारा जो प्रैक्टिस सेट का नंबर है वो कौन सा है, तीसरे नंबर का प्रैक्टिस सेट है। तो चलिए प्रैक्टिस सेट हल करना शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमें दे रखा है कि हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी, यानी कि मिताक्षरा जो पुस्तक है वो किसने लिखी है। चलिए बताइए जरा। ऑप्शन ए है हमारा कंबन, बी है विज्ञानेश्वर, सी है अमोघवर्ष, वर्ष, या फिर डी है चाणक्य। तो किसने लिखी है? ये हमारा ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर बी। मिताक्षरा जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? विज्ञानेश्वर के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोकसभा में कोरम पूर्ति हेतु सदस्यों की न्यूनतम आवश्यक संख्या कितनी निर्धारित है? यानी कि लोकसभा को चलाने के लिए कितने न्यूनतम व्यक्तियों का उपस्थित होना जरूरी है। चलिए बताइए जरा। ऑप्शन है हमारे, ऑप्शन नंबर ए है कुल सदस्यों का एक बटा तीन भाग, बी है हमारा कुल सदस्यों का एक बटा चार भाग, सी है हमारा कुल सदस्यों का एक बटा छह भाग, और डी है कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लोकसभा को चलाने के लिए मिनिमम जो संख्या होनी चाहिए उपस्थित जनों की वो कितनी होनी चाहिए? कुल सदस्यों का एक बटा दस। अब जरा लोकसभा के बारे में जान लेते हैं। लोकसभा कौन से अनुच्छेद में आता है? हमारे अनुच्छेद नंबर इक्यासी में आता है हमारा लोकसभा। इस समय वर्तमान में हमारे स्पीकर कौन है लोकसभा के? तो वर्तमान में जो हमारे स्पीकर हैं।
वो है हमारे ओम बिरला जी। कौन है? ओम बिरला जी। ठीक है, कुल सदस्यों की बात करें तो कुल सदस्य कितने होंगे लोकसभा में? कितने हैं इस समय? पाँच सौ तैतालीस हमारे जो है वो कुल सदस्य हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का प्रथम फील्ड मार्शल कौन था? ऑप्शन नंबर ए हमारा एच एच के मानेकशॉ, बी है हमारा के एस भाटिया, सी है के एन चौधरी, या फिर डी है ओ पी मल्होत्रा। चलिए बताइए जरा, तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही होने वाला है? Option number A, H S K Manekshaw जो है वो हमारे प्रथम फील्ड मार्शल थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑल इंडिया रेडियो जो है उसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन नंबर ए है 1947, बी है 1950, सी है 1936 या फिर डी है 1927। चलिए बताइए जरा, तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही होने वाला है? हमारा ऑप्शन नंबर सही होने वाला है सी, ऑप्शन नंबर सी 1936। ऑल इंडिया रेडियो कब का है ये? 1936 का। लेकिन 1957 से 1957 से ये किस नाम से जाना जा रहा है? हमारा आकाशवाणी, यानी कि ऑल इंडिया रेडियो जो है वो 1936 में था। 1936 से लेकर 1957 तक, 1957 से लेकर अब तक ये किस नाम से चल रहा है? आकाशवाणी। ठीक है।
राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर है हमारा ए 24 जनवरी, बी है 28 फरवरी, सी है 15 अप्रैल या फिर डी है 11 जुलाई। बताइए जरा, तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी, 28 फरवरी को हमारा क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट डेट आ गई है, वो क्या है? 11 जुलाई। इसको क्या मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन एक अदिश राशि है? ऑप्शन नंबर ए है हमारा ऊर्जा, बी है दाब, सी है वेग या फिर डी है त्वरण। तो कौन सी एक इनमें से अदिश राशि है? तो अदिश राशियां क्या होती हैं ये भी हमें पहले पता होना चाहिए। ऐसी राशियां जिनमें केवल परिमाण होता है वो कहलाती हैं अदिश राशि, और जिनमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं वो कहलाती हैं सदिश राशि। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, दाब जो है वो हमारी कौन सी राशि है? अदिश राशि है। इसके अलावा चाल है और दूरी है, ये भी कैसी राशियां हैं? ये भी अदिश राशि हैं। और बाकी की जो ये ऊर्जा है, वेग है और त्वरण है, ये कैसी राशियां हैं? ये हमारी सदिश राशियां हैं। नेक्स्ट, एल्यूमिनियम का एक अयस्क है, यानी कि इनमें से कौन सा एल्यूमिनियम का अयस्क है? ए है हमारा बॉक्साइट, बी है हेमेटाइट, सी है कैल्कोपायराइट या फिर डी है फिलोस्पार। ठीक है, बताइए जरा।
तो ऑप्शन नंबर हमारा सही होने वाला है वो है ऑप्शन नंबर ए, बॉक्साइट। कौन सी, कौन सा? बॉक्साइट। एल्यूमिनियम का अयस्क है बॉक्साइट। अयस्क क्या होता है? ऐसे, ये ऐसे तत्व होते हैं जिनसे हमें धातुएं जो है वो प्राप्त होती हैं। हेमेटाइट किसका है? हेमेटाइट किसका अयस्क है? एक लोहे का अयस्क है। किसका? लोहे का अयस्क है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आरएनए का पूर्ण रूप क्या है? यानी कि आरएनए का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए हमारा ribo nuclear acid, ribo nucleic acid, retinal nucleic acid या फिर रेनबो न्यूक्लियर एसिड। बताइए जरा, तो कौन सा हमारा सही हो जाएगा? Option number B, ribo nucleic acid. RNA का पूरा नाम क्या है? राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा वायु क्या है? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बहुत ही ज्यादा। ऑप्शन नंबर ए है तत्व, बी यौगिक, सी मिश्रण या फिर डी कार्बनिक का वाष्पिक रूप। चलिए बताइए, आप लोग बताइए जरा। चलिए देखिए, ना तो वायु एक तत्व है और ना ही यौगिक है और ना ही कार्बनिक का वास्तव वाष्पित रूप है। वायु क्या है? वायु एक मिश्रण है। क्या है? मिश्रण है जिसमें गैसें होती हैं, धूल मिट्टी के कण भी पाए जाते हैं। ये क्या होता है? मिश्रण होता है एक प्रकार का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? ऑप्शन नंबर ए है हमारा रतौंधी, बी है गंडमाला, सी है स्कर्वी या फिर डी है रिकेट्स। चलिए बताइए जरा, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। कौन सा वाला हो जाएगा? Option number B is the correct answer.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि इंटरनेट में एक ईमेल का पता blue star at the rate Mars dot O R G है तो मार्स डॉट ओ आर जी दर्शाता है। ए ऑप्शन है हमारा सदस्य का नाम, बी है डोमेन का नाम, सी है रेंज का नाम, या फिर डी है सर्च इंजन का नाम। बताइए जरा। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, डोमेन का नाम। ये वाला जो हमारा पोर्शन है, ये वाला, ये क्या दर्शाएगा? एट द रेट के बाद वाला ये डोमेन का नाम बताएगा। जिस तरह से ईमेल डॉट कॉम होता है, at the rate Gmail dot com होता है, at the rate Yahoo dot com होता है, इसी प्रकार से ये मार्स डॉट ओ आर जी यानी कि एट द रेट के बाद वाला क्या दर्शाएगा? हमारा डोमेन का नाम बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एलसीडी का विस्तारित रूप क्या है? एलसीडी का विस्तारित रूप क्या है? ऑप्शन नंबर ए है हमारा लीड क्रिस्टल डिवाइस, बी है लाइट सेंट्रल डिस्प्ले, सी है लिक्विड सेंट्रल डिस्प्ले, या फिर डी है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। चलिए बताइए जरा। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एलसीडी का जो पूरा नाम है उसको बोलते हैं हम लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। क्या बोलते हैं? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रीयूजेबल ऑप्टिकल स्टोरेज का टिपिकली एक्रोनिम निम्न में से कौन होगा? यानी कि एक ऐसा ऑप्टिकल स्टोरेज जो रीयूजेबल हो, उसको बार बार यूज किया जा सके, उसका टिपिकली एक्रोनिम निम्न में से कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए है सीडी, बी डीवीडी, सी रोम, या फिर डी सी डी आर डब्ल्यू। क्या होगा? तो ये हो जाएगा हमारा सी डी आर डब्ल्यू। ठीक है, क्या हो जाएगा? अब यहां पर एक और आया है रोम। रोम क्या होता है? एक होता है रैम और एक होता है रोम। तो क्या होता है ये?
ये होता हमारा रीड ओनली मेमोरी और ये होता हमारा रीड एक्सेस मेमोरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कंप्यूटर को कौन बताता है कि उस इसके कंपोनेंट्स का प्रयोग कैसे किया जाए? यानी कि ये कह रहे हैं कि कंप्यूटर को ऐसा कौन बताएगा कि इसके जो कंपोनेंट्स हैं, पार्ट्स हैं, इसका यूज कैसे किया जाए, कौन बताएगा? ऑप्शन नंबर ए है यूटिलिटी, बी है नेटवर्क, सी है एप्लीकेशन प्रोग्राम या फिर डी है हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम। बताइए जरा। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यूटिलिटी। कौन बताएगा? यूटिलिटी बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्रामों में से किस प्रकार की फाइलें बनाई जाती हैं? यानी कि जो वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम होते हैं उनसे किस प्रकार की फाइलें बनाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए है हमारा स्टोरेज फाइल, बी है डाटाबेस फाइल, सी है वर्कशीट फाइल या फिर डी है डॉक्यूमेंट फाइल। बताइए जरा। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, किस प्रकार की डॉक्यूमेंट फाइल बनाई जाती हैं। ठीक है, अब जो हमारा पोर्शन शुरू होने वाला है वो हमारा पोर्शन शुरू होने वाला है मैथ का, यानी कि इसके साथ जो आगे दस क्वेश्चन आएंगे वो कौन से होंगे? मैथमेटिक्स के होंगे। ठीक है, शुरू करते हैं। चार अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या क्या है जो कि पूर्ण वर्ग हो? यानी कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी जो पूर्ण वर्ग होगी? तो पिछले वाले प्रैक्टिस सेट में भी छह अंकों वाला आया था, इसमें क्या आया है? इसमें चार अंकों वाला आया है। ठीक है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब हम कितने भी अंकों की हमसे बड़ी से बड़ी संख्या पूछी जाए तो हम उतने ही अंकों में क्या लिख देंगे? नौ लिख देंगे। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी? फोर टाइम्स नाइन लिख लेंगे तो क्या हो जाएगी? चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या। अब हम इसका क्या निकालेंगे? वर्गमूल निकालेंगे। कौन सी विधि से? भाग विधि से। तो सबसे पहले संख्या लिख लेंगे। अब हमारे पास संख्या आ गई। अब क्या करना है हमें? वर्ग किससे बनता है? स्क्वायर से, यानी कि दो संख्याओं के जोड़े से बनता है। तो जोड़े जोड़े लेकर इसको संख्याओं को पीछे से क्या करेंगे? जोड़े बनाएंगे इसके। अब ये हमारा जोड़ा बन गया 99। क्या बन गया? 99। अब हमें इससे कम वाला क्या देखना है, इसके पास में कौन सा वर्ग आता है। तो कौन सा वर्ग आएगा इसके पास में? नौ, नौ का वर्ग ही आएगा। नौ नेमा इक्यासी और दस का स्क्वायर करेंगे तो सौ, यानी कि निन्यानवे से ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर लिख लेंगे नौ और एक नौ लिख लेंगे यहाँ पर, तो नौ नेमा कितना हो गया? इक्यासी हो गया। कितना हो गया? इक्यासी हो गया। नौ में से एक गया बचा आठ, और यहाँ नौ में से आठ गया बचा एक, कितना? एक। अब क्या होगा, जब नीचे आगे वाली संख्या उतारेंगे तो जितनी यहाँ गुणा करी थी उतना ही जोड़ के नीचे लिख लेंगे, यानी कि प्लस नाइन लिखेंगे तो ये हो जाएगा एटीन। अब और आगे वाली संख्या क्या करेंगे हम? उतार लेंगे। अब हमें इस 18 में कौन सी एक संख्या बढ़ा के लिखनी चाहिए कि उतनी ही संख्या से गुणा करने पर इसके बराबर या इससे थोड़ा सा कम मान आ जाए। ठीक है, तो नाइन टाइम्स फिर से जाएगा ये, तो ये नाइन टाइम्स जाएगा तो ये बनेगा आपका कितना बनेगा? सत्रह सौ एक। ठीक है, सब्सिट्यूट करेंगे तो नौ में से एक जाएगा, बचेगा आठ, यहाँ बचेगा नौ और यहाँ बचेगा वन। तो जो हमारी शेष निकल कर आया है, क्या निकल कर आया? शेष निकल कर आया है, वो आया है हमारा 198। अगर ये 198 नहीं होता तो ये 189 से पूरी पूरी बार से कट जाता, तो ये हमारा पूर्ण वर्ग बन जाता। तो क्या करेंगे हम, जो हमारी सबसे बड़ी संख्या जो हमने ली थी उसमें से 198 क्या करेंगे हम, घटा देंगे। तो 9 में से 8 गया बचा 1, यहाँ बचा 0 और यहाँ बचा 8 और यहाँ बचा 9। कितना आ गया हमारा? अट्ठानवे सौ एक। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होने वाला है हमारा? ऑप्शन नंबर ए सही होने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 360 तथा 450 का सबसे बड़ा गुणनखंड क्या है? तो हम क्या करेंगे, हम निकालेंगे, क्या करेंगे, हम निकालेंगे भाग विधि से मासा। कैसे निकालेंगे, इन दोनों संख्याओं को ले लेंगे और डिवाइड कर देंगे। क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। ठीक है, डिवाइड किया तो ये कितनी बार में गया, एक बार में गया। ये आ गया हमारा 15 में 6 गया बचा 9। अब फिर से किसको कर देंगे, 360 को कर देंगे। किसको कर देंगे, 360 को। तो कितनी बार चला गया, 4 टाइम्स में चला गया, पूरा कट गया। तो वह बड़ी से बड़ी, वह बड़ा से बड़े से बड़ा क्या गुणनखंड होगा इन दोनों का, तो कौन सा होगा, जो हमारा कटता है उसी का वो ही हो जाता है हमारा सबसे बड़ा गुणनखंड। तो क्या हो जाएगा, 90। 90 कहाँ है, option number A is the correct answer. अब बताइए, 18 है हमारा, 5000 का 4% वार्षिक दर से 2 वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? तो साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय और बटे में 100। ब्याज हमें निकालना है, मूलधन कितना दे रखा है हमें, मूलधन दे रखा है हमें 5000। कितना दे रखा है, 5000 मूलधन दे रखा है। कितने, दो वर्ष, कितनी दर दे रखी है, 4% की दर से और 2 वर्ष के लिए। दो जीरो से दो जीरो काट लेंगे तो ये आ जाएगा हमारा पचास सौ का दो सौ, दो सौ दूनी चार सौ। कितना आ गया हमारा, 400 इज दी करेक्ट आंसर। ठीक है, कोई प्रॉब्लम? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आशा करता हूं आप समझ गए होंगे। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको स्टेप बाय स्टेप करेंगे, पहले पढ़ेंगे इसको। ए किसी कार्य को 60 दिन में कर सकता है, वह 15 दिन कार्य करता है और फिर बी ने अकेले शेष कार्य को 30 दिन में पूरा किया। दोनों कार्य को निम्न समय में पूरा कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है हमारा 24 दिन, बी है 25 दिन, सी है 30 दिन या फिर डी है 32 दिन। चलिए जरा करके बताइए। चलिए, ए कार्य कितने दिन में कर सकता है भैया? 60 दिन में कर सकता है। तो एक दिन में कितना कार्य करेगा? एक ही करेगा। तो एफिशिएंसी ऑफ ए, ए की कार्य क्षमता जो है कितनी हो जाएगी? एक। कितनी हो जाएगी? एक। अब आगे पढ़िए, वह 15 दिन कार्य करता है, ए कार्य करता है कितने दिन? 15 दिन। कितने? 15 दिन। तथा और फिर बी ने अकेले शेष कार्य को किया, तो बी कार्य कितने करेगा? बी जो है वो कितना कार्य करेगा? टोटल कितना था? 60। ए ने कितना कर दिया? 15। अब कितना बचेगा? 45 दिन। कितना बचा? 45 दिन। तो अगर हम यहाँ से एफिशिएंसी ऑफ बी निकालना चाहें तो निकाल पाएंगे। एफिशिएंसी ऑफ बी हो जाएगी टोटल वर्क कितना था? 45। बी कितने दिनों में बचा हुआ काम करेगा? 45 दिनों में। कितने दिनों में? 45 दिनों में। लेकिन कितने में किया उसने? 30 दिनों में। कितने में? 30 दिनों में। कार्य कितना बचा था भैया? 45 दिन का कार्य बचा, क्योंकि एक तो छोड़कर चला गया 15 दिनों के बाद, तो 60 में से 15 गया तो 45 दिन तो ये बच गए। अब उसने कितने समय में पूरा किया? 30 दिन में। कितने दिन में? 30 दिन में। तो एफिशिएंसी ऑफ बी आ गई कितनी?
तीन बटा दो। कितनी आ गई? तीन बटा दो। ठीक है, यहां तक समझ में आ गई बात। चलिए अब क्या पूछ रहे हैं कि दोनों कार्य को निम्न समय में पूरा कर सकते हैं, यानी कि दोनों जो है वो कितने समय में पूरा करेंगे। तो ए प्लस बी कार्य करेंगे कितने दिनों में, अभी पता चलेगा। देखिए भाई, वर्क बराबर क्या होता है? टाइम अपॉन एफिशिएंसी। ठीक है, अब यहाँ पे आ जाइए, टोटल टाइम कितना था भैया? साठ दिन का, और एफिशिएंसी ए की कितनी है? एक है, और बी की कितनी निकाली अभी हमने? तीन बटा दो। कितनी निकाली? तीन बटा दो। तो यहाँ पे तो रहेगा साठ ही, और यहाँ पे अगर हम करेंगे तो दो एकम दो और तीन पाँच बटा दो, कितना आ जाएगा? पाँच बटा दो। अब हम जब इस दो को ऊपर ले जाएंगे तो ये गुणा में आ जाएगा, कितने में आ जाएगा? गुणा में। तो क्या हो गया? साठ गुणा दो बटा पाँच, पाँच से साठ कट गया बारह बार, बारह दूनी कितना आ गया? चौबीस दिन। कितना आ गया? चौबीस दिन। यानी कि ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को कितने समय में करेंगे? चौबीस दिन में कर पाएंगे। ठीक है, आशा करता हूं आप लोग समझ पाए होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि 300 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, एक खंबे को पार करने में रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा? ठीक है, तो जो हमें दे रखा है सबसे पहले हम वो लिख लेंगे। दूरी कितनी दे रखी है? दूरी दे रखी है हमें 300 मीटर। कितनी दे रखी भैया? 300 मीटर। और रेलगाड़ी की चाल कितनी दे रखी है? बहत्तर किलोमीटर पर आवर। लेकिन ये तो मीटर में दे रखी है और यहाँ पर भी सेकंड में समय दे रखा है, तो हम बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे को किसमें बदल लेंगे? मीटर प्रति सेकंड में बदल लेंगे। तो ये हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बटे अठारह से गुणा अठारह चौका बहत्तर होते हैं, तो ये आ गया हमारा बीस मीटर प्रति सेकंड। चाल क्या आ गई हमारी? बीस मीटर प्रति सेकंड। अब फॉर्मूला लगा देंगे भैया, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। क्या होता है? दूरी बटे चाल। दूरी कितनी दे रखी है हमें? दूरी दे रखी है तीन सौ मीटर और चाल दे रखी है कितनी? बीस। एक जीरो से एक जीरो कट गया, दो से तीस काटा तो कितना आया? पंद्रह सेकंड। कितना आया भैया? पंद्रह सेकंड। तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा? Option number A is the correct answer.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, three x plus y into two x minus three y को हल करेंगे तो इनमें से क्या आने वाला है। चलिए जरा आंसर दीजिए। चलिए इसको लिख लेंगे जरा, three x plus y into two x minus three y. तो सबसे पहले गुणा करेंगे इसकी इससे, ये क्या हो गया, तीन दूनी छः, सॉरी तीन से इसकी करेंगे तो तीन दूनी छः एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब क्या होगा, इसकी करेंगे इससे गुणा, प्लस टू एक्स वाई। अब क्या होगा, अब करेंगे इसकी गुणा फिर से किसकी, इससे, माइनस का, ये किसका, माइनस का, माइनस का तीन तिया नाइन एक्स वाई, और फिर क्या होगी, इसकी गुणा होगी इससे, यानी कि माइनस का थ्री बाई स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है। ये माइनस का नाइन एक्स वाई है, ये प्लस का टू एक्स वाई है, तो ये सिक्स एक्स स्क्वायर तो ऐसा ही रहेगा, ठीक है। ये माइनस का नाइन एक्स वाई से प्लस का टू एक्स वाई जाएगा तो ये बचेगा माइनस का सेवन एक्स वाई और ये माइनस का थ्री वाई स्क्वायर ऐसा ही रहेगा। ये हमारा बन गया हल होके, तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बावन पचपन छप्पन पचपन चौवन तिरपन पचपन तिरपन इक्यावन और सत्तावन का बहुलक बताइए। बहुलक क्या होता है, चलिए जरा पहले आप बताइए फिर मैं बताता हूँ। ये जो हमें दे रही, ये जो हमें संख्याएं दे रखी हैं, इनमें से जिस संख्या की सबसे ज्यादा बारंबारता होगी, यानी कि जो सबसे अधिक बार आ रही होगी, वही हमारा क्या होगा, बहुलक होगा। तो क्या इनमें से कोई एक ऐसी कॉमन संख्या है जिसका रिपीटेशन बार बार हो रहा है? जी हाँ बिल्कुल है।
पचपन पचपन पचपन, तीन बार हो रहा है भैया पचपन का। और कोई क्या संख्या है? है संख्या क्यों नहीं है भाई? तिरपन और तिरपन, लेकिन सबसे ज्यादा किसका हो रहा है? पचपन का हो रहा है। किसका हो रहा है? पचपन का हो रहा है। तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, पचपन इज द राइट आंसर। चलिए बहुत ही आसान क्वेश्चन आ गया है आपके लिए कि वन बाई टू और वन बाई फोर को जोड़ेंगे तो इसका मान किसके बराबर आएगा। चलिए जरा जोड़ते हैं, one by two plus one by four, नीचे लासा ले लेंगे तो चार दूनी आठ हो जाएगा, चार एकम चार हो जाएगा और दो एकम दो हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारा छः बटा आठ और इसको काटेंगे तो दो तिया छः और दो चौका आठ। तो आंसर हमारा निकल के आने वाला है वो है तीन बटा चार is the correct answer. Option number B जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अब आते हैं भैया, बोल रहे हैं कि दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या। ऑप्शन नंबर ए 93, बी 97, सी 89 या फिर डी 87। बताइए जरा। तो सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि अभाज्य संख्याएं क्या होती हैं। अभाज्य संख्याएं ऐसी संख्याएं होती हैं जो या तो स्वयं से कटेंगी या फिर एक से कटेंगी, यानी कि ऐसी संख्याएं जो स्वयं से तथा एक से विभाजित होती हैं वो संख्याएं क्या कहलाती हैं? अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, तो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी बताइए आप। सबसे पहले ये बताइए दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? ये होगी हमारी 99। सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? 99। अब 99 से थोड़ा सा पीछे जाकर देखेंगे कि कौन सी संख्या है जो अभाज्य है। 99 कट जाता है भैया, 33 के पहाड़े में तीन बार कट जाएगा, 99 आ गया। ठीक है, 11 से भी कट जाएगा, तो ये तो अभाज्य नहीं होगी। 48, फिर उसके बाद पीछे आएंगे तो क्या होगा? 98 होगा, ये भी कट जाती है, 14 के पहाड़े से कट जाएगी। ठीक है, और 7 के पहाड़े से भी कट जाएगी। ठीक है, अब इससे पहले आएंगे 97। 97 जो संख्या है क्या वो किसी संख्या से कट पा रही है? क्या आप काट सकते हैं 97 को? नहीं काट सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि 97 जो है दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा औसत का। किसका? औसत का।
पूछ रहे हैं कि इन संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो औसत बराबर क्या होता है? औसत बराबर होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। क्या होता है? पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो औसत हमारा निकल के आ जाएगा। इन सबको हम क्या करेंगे? जोड़ देंगे। क्या करेंगे? जोड़ देंगे। और टोटल कितने हमारे अंक बैठ संख्या कितने बैठ रहे हैं पद भैया? आठ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कितने बैठ रहे हैं भैया? सात पद बैठ रहे हैं। तो इनको जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? सात से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा औसत निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो इनको जोड़ेंगे तो आएगा हमारा एक सौ तैंतीस बटे सात, और एक सौ तैंतीस को जब सात से डिवाइड करते हैं तो आंसर आता है भैया नाइनटीन। कितना आता है? नाइनटीन। ठीक है, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा इसमें? Option number D is the correct answer हो जाएगा। चलिए पहला सेक्शन हमारा खत्म हो गया। अब जो हमें नेक्स्ट क्वेश्चन मिलने वाले हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमें किसके मिलेंगे? इंग्लिश के मिलेंगे। किसके मिलेंगे? इंग्लिश के मिलेंगे। तो छब्बीस से लेकर तीस तक जो क्वेश्चन दिए हुए हैं वो हमारे इस पैसेज से दिए गए हैं और इसी पैसेज को देख के हमें वो सारे क्वेश्चंस करने हैं। ठीक है, तो चलिए पहले क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, what does the passage mainly discuss, यानी कि पैसेज में मेनली मुख्य रूप से किस चीज़ के ऊपर डिस्कशन किया गया है। ऑप्शन नंबर ए है हमारा कार्डियोलॉजी, बी है diet and stress factors in heart attacks, C है seasonal and temporal pattern for heart attacks, या फिर risk factors in heart attacks. ठीक है, तो ऐसे तो पता नहीं लग पाए, लगा पाएंगे हम, तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसके लिए हम पैसेज पढ़ेंगे शुरू से। As heart disease continues to be the number one killer in the United States, researchers have become increasingly interested in identifying the potential risk factors that trigger heart attacks. High fat diets and life in the fast lane have been known to contribute to high incidence of heart failure, but according to new studies, the list of risk factors may be significantly significantly longer and quite surprising. Heart failure example appears to have seasonal and temporal patterns. ठीक है, तो क्या हो जाएगा भैया हमारा 26 का कौन सा वाला सही हो जाएगा? 26 का हो जाएगा हमारा option number C, seasonal and temporal patterns of heart attacks. Passage से जितने भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनका आंसर्स आपको पैसेज में ही दिया होगा। थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस लगाने की ज़रूरत है। कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे होंगे जिनका answer same to same passage में और ऑप्शन में सेम टू सेम होगा, लेकिन कुछ क्वेश्चंस में आपको ऑप्शन देखने के लिए पैसेज पे जाएंगे तो आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करना पड़ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। According to the passage which of the following is not a possible cause of many heart attacks? यानी कि इस पैसेज के अनुसार इनमें से कौन सा एक पॉसिबल कारक नहीं हो सकता किसका, ज्यादातर हार्ट अटैक्स का। तो ऑप्शंस आप बाद में देखेंगे, या ऑप्शन पहले देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है decreased blood flow to the heart, increased blood pressure, lower heart rate, या फिर सी डी है इंक्रीज इन हार्मोन्स। तो सबसे पहले क्या देखेंगे, पैसेज पढ़ेंगे, देखेंगे कुछ नहीं, पैसेज पढ़ेंगे। यहां तक पढ़ लिया। A higher percentage of heart attacks occurs in cold weather and more people experience heart failure on Monday than on any other day of the week. क्या कह रहे हैं ये कि जो सबसे ज्यादा जो परसेंटेज है हार्ट अटैक्स की वो ठंडे मौसम में आती है और सबसे ज़्यादा लोग एक्सपीरियंस करते हैं हार्ट फेलियर को कब, मंडे, यानी कि सोमवार के दिन जो है एक रिसर्च के अनुसार बताया गया है कि सोमवार के दिन सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक्स आते हैं than any other day of week. In addition, इसी के साथ people are more susceptible to heart attacks in the first few hours after waking. Cardiologist first observed this morning phenomenon in the mid 1980 and have since discovered a number of possible causes. An early morning rise in blood pressure, heart rate and concentration of heart stimulating hormones plus a reduction of blood flow to heart may all contribute to higher incidence of heart attacks between the hours of 8 a.m. and 10 a.m. Question मिल गया भैया, आंसर भी मिल गया होगा, उम्मीद करता हूं आपसे इसी की लाइन में। ठीक है, ब्लड प्रेशर हो सकता है, हार्ट रेट हो सकता है और हार्मोन्स हो सकते हैं, लेकिन क्या नहीं हो सकता, भैया लोअर हार्ट रेट नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता? लोअर हार्ट रेट नहीं हो सकता। अगर हृदय की गति थोड़ी सी कम भी हो जाए फिर भी आपको हार्ट रेट पड़ने के चांसेस नहीं है, बहुत कम है। लेकिन ब्लड प्रेशर कम होगा फिर भी आएगा, इंक्रीज होगा तब भी आएगा, और हार्मोन्स में इंक्रीजन होगा तो बढ़ोतरी होगी, फिर भी आने के चांसेस रहेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is cited as possible risk factor, यानी कि किसको बताया गया है एक possible risk factor, getting married, rainy weather, driving fast या फिर ईटिंग फैटी फूड्स। किसको बताया गया है? जरा भैया पैसेज में पढ़ के देख लेते हैं, अभी पता चल जाएगा किसको बताया गया है। स्टेस जो स्टैटिक्स हैं रिवील दिखाती हैं that heart attack rate increases significantly for both females and males in the few immediately preceding and following their birthdays, and unmarried men are more at risk for heart attacks than their married counterparts, though stress is thought to be linked in some way to all of the aforementioned risk factors. Intense research continues in hope of future comprehending why and how heart failure is triggered. तो भैया ना तो इसका शादी करने से कोई मतलब है, ना ही रेनी वेदर से और ना ही ड्राइविंग फास्ट। जो रिस्क फैक्टर बताया गया है वो क्या बताया गया है? Eating fatty food. Birthday party होती है भैया, मोमोज चाउमीन खाओ, हैं मजे लो। जो ऑयली, ज़्यादा ऑयली फैटी जो बसा बढ़ाता है हमारे शरीर में, फैट बढ़ाता है, ऑयली जो हम चीज़ें खाते हैं उनसे, उनको खाने से हमारे ज़्यादा चांसेस बढ़ते हैं। 29 है, as used in the passage which of the following could best replace word of reveal, यानी कि रिवील का सिनोनिम क्या होगा, इन चारों को देख के बताना है। ऊपर जो पैसेज में यूज हुआ है बता देता हूं कहाँ पे यूज हुआ है। देखिए भाई कहाँ पे यूज हुआ है रिवील, ये देखिए रिवील कहाँ पे हुआ है, यहां पर हुआ है भैया रिवील। देखिए इस रिवील का स्टैटिक्स शो, यानी कि जो स्टैटिक्स है वो दिखाते हैं। रिवील मीन्स शो करना, क्या करना, शो करना। तो रिवील का क्या हो जाएगा सिनोनिम, ऑब्जर्व, ए नंबर है हमारा ऑब्जर्व, ऑब्जर्व मतलब ग्रहण करना। बी नंबर है शो, एक्सप्लेन विस्तार रूप से बताना, मीन थोड़ा कठिन वाला, ठीक है। तो क्या होगा, ये हो जाएगा हमारा शो। क्या हो जाएगा? रिवील का मतलब शो करना। अब नेक्स्ट है which of the following does the passage infer, यानी कि पैसेज जो है हमें क्या शिक्षा दे रहा है या क्या बताया गया है इसमें कि we now fully understand how the risk factors trigger heart attacks, we not do we do not fully understand how the risk factors trigger heart attacks, या फिर we have not identified risk factors associated with heart attacks, और डी है हमारा we have recently begun to study how to risk factors work. तो कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही होने वाला है भैया? बी वाला। अभी पढ़ा है कि we do not know fully understand, हम ये अभी पूरी तरीके से नहीं समझ पाए हैं कि जो रिस्क फैक्टर है वो हार्ट अटैक्स को कौन सा एक ऐसा रिस्क फैक्टर है, कैसा रिस्क फैक्टर है जो ट्रिगर करता है, केंद्र करता है किसको, हार्ट अटैक्स को। ठीक है, 31 से 34 fill in the blanks with suitable word. चलिए भैया शुरू करते हैं। We should, we shall fail dash we are industrious. क्या है? वी शैल फेल, हम विफल हो जाएँगे, वी आर इंडस्ट्रियस, हम कैसे हो जाएँगे, यानी कि अनलेस, अगर हम कैसे हो जाएँगे, इंडस्ट्रियस, उद्योगपति हो जाएँगे। इंडस्ट्रियस का उद्योगपति नहीं, मतलब जो ज़्यादा कमाने वाले हो जाएँगे, तो हम कैसे हो जाएँगे, फेल हो जाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्या हुआ, 32 जो हमारा क्वेश्चन है वो है we have lots of things in common music, यानी कि we have lots of things, हमारे पास काफ़ी सारी चीज़ें हैं in common dash music, beside, below, among या बिसाइड्स। यानी कि ये बोल रहे हैं इनमें से एक प्रीपोजिशन हमें यूज करनी है। तो बिसाइड का मतलब क्या होता है, पीछे, बिलो का मतलब नीचे, अमंग का मतलब जब दो लोगों से दो लोगों में बांटा जाए तो क्या होगा, बिटवीन होगा, और दो से ज़्यादा में बांटा जाएगा तो अमंग होगा। तो ये तीनों तो नहीं लग रहा है, लेकिन बिसाइड्स का मतलब होता है अलावा, इसके अलावा, यानी कि हमारे पास और भी बहुत सारी कॉमन चीज़ें हैं करने के लिए, किसके अलावा, बिसाइड्स म्यूजिक भैया, गाने सुनने के अलावा हमारे पास और भी बहुत सारे काम हैं जो हम एक साथ मिलकर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, she expects that her son, उसे यह आशा है, वह यह उम्मीद करती है, आशा करती है कि उसका जो बेटा है कैन रिटर्न, लौट सकता है, शुड रिटर्न, लौटना चाहिए, मे रिटर्न, लौट सकता है, या कुड रिटर्न। तो भैया देखिए ना तो शुड होगा और ना तो कुड होगा, क्योंकि ये दोनों भैया पास्ट में चले गए। अब बचा कैन और मे। कैन क्या होगा, कैन वहां पे लगता है जब आपकी शक्ति की बात आती है, मापने की बात आती है, क्या भाई ये काम कर सकता है। और मे कहाँ पे लगता है, मे लगता है जहां पर हमें उम्मीद हो, कोई होप हो, या हम कोई विश करते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका, मे रिटर्न, यानी कि उसको उम्मीद है कि उसका जो बेटा है वो क्या है, लौट आएगा। She succeeded due to her dash work, most hard, more hard, none of these, या फिर हार्ड। यानी कि शी सक्सीडेड, वह सफल हुई, ड्यू टू हर किसके कारण, work, most hard work, more hard, none of these या हार्ड। तो due to her hard work, भैया अपने कठिन परिश्रम के साथ, कठिन परिश्रम, कठिन परिश्रम होता है, ज्यादा कम नहीं होता। ठीक है, अगला भैया आ गया फिर से पैसेज, क्या आ गया, फिर से पैसेज आ गया है। तो पहले क्वेश्चंस देखते हैं, उसके बाद पैसेज पढ़ना शुरू करेंगे। पहला क्वेश्चन है हमारा माउंटेनियरिंग, यानी mountaineering is different from other sports, यानी कि जो पहाड़ चढ़ना है, पहाड़ चढ़ना है वो अलग है फ्रॉम अदर स्पोर्ट्स, किसी भी दूसरे खेल से, स्पोर्ट्स से, बिकॉज क्योंकि it is risky and dangerous, it can't be, it can be fatal, it is most thrilling and exciting, there is no competition between individuals, या फिर नन ऑफ द अबव। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पैसेज पढ़ेंगे भैया। ठीक है, पढ़ लो भैया पैसेज।
Mountaineering is now looked upon as the king of sports, यानी कि पर्वत चढ़ने को क्या है कि राजा माना जाता है स्पोर्ट्स का। But man have lived amongst the mountains since prehistoric time, यानी कि प्रागैतिहासिक काल से भी पहले से जो मैन है, मनुष्य है, वो रहता आ रहा है इन जगहों पर, some parts of the world, और कुछ जो है वो इन जगहों के हिस्से पर अभी भी हैं। As in the Andes, Andes में है, हिमालयाज हैं, और difficult mountain journeys have inevitably been part of everyday life. However, some of peaks were easily accessible from most of the cities of Europe. यानी कि यूरोप की जो सिटीज़ की जो चोटियां हैं, पीक्स हैं, वो थोड़ी सी आसान हो जाती हैं चढ़ना। It is quite interesting that while modern mountaineers prefer difficult routes for the greater enjoyment of sports, the early climbers looked for the easiest ones. अब हमारा क्वेश्चन आ गया, the individuals making up a party must climb together as a team for they depend one another for their safety. तो क्या हो जाएगा हमारा कि it is option number C हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, people living in the Andes and Himalayas made mountain journeys because. जो पीपल, जो लोग जो हैं भैया, जो एंडीज में रह रहे हैं या हिमालयाज के आसपास में रह रहे हैं, उनके लिए ये जर्नी जो है कैसी हो जाती है, अच्छी हो जाती है। क्यों वो लोग सबसे ज़्यादा माउंटेन जर्नीज क्यों करते हैं? It was a kind of sport, they had to undertake them their day to day life, they lived in prehistoric time of the challenge offered the difficult journey. तो भैया इसका तो कॉमन सेंस आप भी लगा सकते हैं, पैसेज पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है कि ऑप्शन नंबर बी सही होने वाला है, क्योंकि उनको इस चीज़ की समझ है, क्योंकि उन्होंने उस पर्वत को बड़े, मतलब जब वो बड़े हो रहे थे तब पर्वत बड़े नहीं हो रहे, जब वो लोग बड़े हो रहे थे उन्होंने उस पर्वत को देखा है दिन भर दिन, यानी कि दिन पे दिन उसने, उन्होंने उस पर्वत को देखा और उनको समझ है उस पर्वत की।
37 है mountaineers climb as a team because. अब पीछे अभी पैसेज में पढ़ा था कि जो माउंटेनियर्स हैं वो एक साथ टीम, एक टीम के रूप में चढ़ते हैं, क्यों? The height is too much for one individual, यानी कि किसी एक के लिए हाइट ज़्यादा हो जाएगी, या फिर the competition is between the team and the peak, जो कंपटीशन होता है वो टीम और पीक के बीच में होता है, या फिर they have to rely on each other for safety, या फिर there is no competition among them. तो क्या हो जाएगा? They have no rely on each other for safety, on each other safety, they have to rely on, यानी कि उनको एक दूसरे पर भरोसा है और वो एक दूसरे की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं। 38 क्वेश्चन है हमारा, to, to press in last sentence of the passage means, यानी कि अभी दिखा देता हूं आपको, ये जो आया है टू प्रेस, इसका मीनिंग पूछ रहे हैं भैया, तो जरा देख लेंगे। However, however tempting it may be to press on and try to reach the summit. तो टू प्रेस का मीनिंग क्या होगा? क्या होगा? To struggle in a forceful manner, to force upon others, to work fearlessly या to continue in a determined manner. तो क्या होगा? टू प्रेस का मतलब होता है कि एक ही जिस तरह से पिछले लोग चले आ रहे हैं उसी तरह से एक आदर्शवादी के रूप में चलते चले जाना, to continue in a determined manner. तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा सही होने वाला है। The ascent of alpine peak of Matterhorn in 1865 was responsibly for, किसके लिए उत्तरदायी थी 1865 की एल्पाइन पीक ऑफ मैटरहॉर्न? तो भैया देख लेंगे जरा 1865 कहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए मिल गया, जरा ध्यान से देखेंगे। Popular interest in mountaineering increased considerably, considerably after the ascent of the Alpine peak of Matterhorn in 1865 and Edward Whymper's dramatic account of the climb and fatal accident which occurred during the descent. तो माउंटेनियरिंग इंक्रीज्ड, यानी कि माउंटेनियरिंग जो पर्वतारोही है वो और ज़्यादा बढ़ी। क्या हुआ? बढ़ी।
यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा हमारा सही हो जाएगा? Increase of popular interest in mountaineering. ठीक है, 40 है, change the following sentence into superlative degree of adjective. Greenland is larger than any other island in the world. यानी कि जो ग्रीनलैंड है वो बड़ा है और किसी भी आइलैंड के इस दुनिया के। ठीक है, तो no other island, no other से तो मतलब ही नहीं होता। सुपरलेटिव में क्या होता है भैया? सुपरलेटिव में the plus E S T degree जो साथ में लगी होती है। देखिए बी है Greenland is the largest than any other, भैया द लार्जेस्ट भी आ गया और देन भी आ गया, ये तो कैसे भी नहीं होगा। नो अदर फिर ये भी नहीं होगा, ये तो पहले ही नहीं है, तो कौन सा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हमारा कि Greenland is the largest island in the world. Next question है हमारा, mister Narendra Modi is a candid politician. अब क्या करना हमें? Nearest in meaning to given underlined part, यानी कि जिस जिस पर अंडरलाइन हुई है उसका हमें क्या करना, उसके पास वाली सबसे मीनिंग यानी सिनोनिम बतानी है। तो कैंडिड का मीन्स होता है, कैंडिड क्या होता है? जो हमारे साथ बहुत ही घुला मिला हुआ हो। क्या होता है? घुला मिला हुआ हो, उससे बात करके हमें ऐसा लगे कि हम उसे पहले से ही जानते हैं। तो ये हमारा फियरलेस, हमें डर नहीं लगता। कैसे डर बिना, मतलब फियरलेस, जो नरेंद्र मोदी वो फियरलेस पॉलिटिशियन है या फेथफुल है, विश्वासपूर्ण है, या फिर सॉफ्ट स्पोकन आराम से बोलते हैं, या फिर फ्रैंक हैं। तो क्या है वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, कैंडिड पॉलिटिशियन है, फ्रैंक पॉलिटिशियन, यानी सबसे घुले मिले रहते हैं। He had a reputation of being a prudent businessman. उसकी जो रेपुटेशन है वो कैसे बिजनेसमैन की तरह है, एक स्किलफुल या वेल्दी या डिसऑनेस्ट या केयरफुल। तो प्रूडेंट का मतलब होता है केयरफुल, टेक केयर करने वाला। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? Careful. Shakeel is very discreet while deciding, deciding his career, यानी कि शकील जो है वो कैसा है, बहुत ही डिस्क्रीट है अपना डिसीजन लेने में करियर में। ठीक है, तो ए है कनिंग, सी ऑप्शनेट, या बी है सेंसिबल, या फिर डी है फियरलेस। तो कैसा है? सेंसिबल है। कैसा है? सेंसिबल। डिस्क्रीट का मतलब होता है समझदार। क्या होता है? समझदार। कैसा है? समझदार है वो। सेंसिबल मीन्स समझदार है अपने डिसीजन लेने में। 44 से 46, select the word which is closest to opposite meaning in the इटैलिसाइज्ड वर्ड ऑफ फ्रेज, यानी कि जो वर्ड इटैलिक लेटर यानी इटैलिक बोल्ड में लिखा हो, इटैलिक में लिखा हो, उसका हमें क्या बताना है? एंटोनियम बताना है। तो self reliance has been adopted, क्या है? एडॉप्टेड, क्या है? Adopted as an important objective of economic planning in modern India. तो एडॉप्टेड का हमें क्या बताना है यहाँ पर? एंटोनियम बताना है। एडॉप्टेड मतलब ग्रहण किया गया, और ग्रहण करने का एंटोनियम करेंगे तो क्या होगा? ठुकराना। क्या होगा? ठुकराना। लेकिन ये एडॉप्टेड किसमें है? मॉडर्न इंडिया एक प्लानिंग में है, तो यानी कि एक ये योजना के रूप में बनाया जा रहा है और योजना में ही हम इसको हटाएंगे। तो रिफ्यूज्ड मीन्स होता है मना करना, तो मना जब कर देंगे तो किसी को डायरेक्टली मना कर देंगे, तो रिफ्यूज्ड इसके लिए अप्रोप्रिएट नहीं होगा, हो सकता है लेकिन नियरेस्ट पूछ रहे हैं। और सेकंड बिल्कुल भी नहीं होगा, डिनाइड मना करना भी बिल्कुल नहीं होगा, ये दोनों भी ये तो सेम ही है। तो क्या हो जाएगा? डिस्कार्डेड, यानी कि किसी चीज में जुड़ा हुआ था, एडॉप्टेड यानी कि जुड़ा हुआ था और अब क्या हुआ, उसे डिस्कार्डेड कर दिया गया, हटा दिया गया। 45 है, his appointment was confirmed last month. Word कौन सा है हमारा? अपॉइंटमेंट, यानी कि उसकी जो अपॉइंटमेंट थी वो कंफर्म्ड हुई कब? Last month. अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट क्या होती है? ज्वाइनिंग। जब हम कहीं पर ज्वाइनिंग करने जाते हैं तो उसको बोलते हैं हम अपॉइंटमेंट। इसका क्या हो जाएगा? डिसअपॉइंटमेंट, सस्पेंशन, डिस्चार्ज या फिर डिसमिसल। तो क्या हो जाएगा हमारा? डिसमिसल। क्या हो जाएगा? डिसमिसल। अपॉइंटमेंट मीन्स नौकरी पे लगा दिया, या डिसमिसल कह दें, इसका एंटोनियम हो जाएगा तो नौकरी से हटा देना, किसी पद से हटा देना, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? डिसमिसल हो जाएगा हमारा सही आंसर। 46 है हमारा, she has a passion for indigenous goods. उसके अंदर एक पैशन है, कुछ करने, कुछ कर दिखाने का जज्बा है, किसके लिए? अपने लोगों के प्रति। किसके लिए? अपने लोगों के प्रति। ये क्या है? ये हमारा वर्ड है जिसका हमें क्या बताना है? एंटोनियम बताना है। नेटिव क्या होता है? अपनी जगह। क्या होता है? अपनी जगह पर होना नेटिव होगा। फॉरेन बाहरी लोग, क्या होंगे? बाहरी लोग, विदेशी लोग। सिली, चीप। तो क्या हो जाएगा हमारा? फॉरेन हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या? फॉरेन। क्या हो जाएगा? फॉरेन।
चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है 47 से 49, in the following questions find out which part of the sentence has an error. यानी कि इनमें से जो चार पार्ट जो सेंटेंसेस को तोड़ के रखा है चार पार्टों में, इनमें से कौन से पार्ट में एरर है। तो ऑप्शन तो पहले देख लेंगे, due to inflation the cost of living escalated in the last one year और नो एरर। तो कौन से पार्ट में लग रहा है आपको बताइए जरा, कौन से पार्ट में लग रहा है। चलिए ड्यू टू इन्फ्लेशन यानी कि मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति क्या होती है, जब कोई चीज़ किसी के दाम बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो cost of living, cost of living यानी कि जो रहने का जो सलीका है, रहने के लिए जिस चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ती थी खाने के लिए, जीवन जीने के लिए, वो पिछले साल से क्या हो गई, बढ़ चुकी है, बढ़ चुकी है, यानी कि वो कार्य पूर्ण हो चुका है। और पूर्णकालिक कौन सा होता है आपका, परफेक्ट टेंस होता है, और परफेक्ट टेंस है तो भैया ये सेकंड फॉर्म दे रखी है, अरे भैया थर्ड फॉर्म दे रखी है, नहीं दे रखी है, थर्ड फॉर्म दे रखी है, तो जाहिर सी बात है इससे पहले क्या आएगा, हैज आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर है क्या, नहीं है। तो कौन सा वाले हमारे ऑप्शन में एरर है, कौन से वाले पार्ट में, सी वाले में, कौन से, सी वाले में, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाइए, a interesting book a tale of two cities was written by Alexander Dumas, no error. चलिए बताइए इसमें क्या है, आर्टिकल का एरर है। क्या है, आर्टिकल का एरर है। जब ये हमारा जो इंटरेस्टिंग है, अगर मैं इसका उच्चारण लिखूं तो क्या मैं इसको ऐसे ही लिखूंगा, बताइए भैया, ऐसे ही तो लिखूंगा मैं इसको इंटरेस्टिंग। तो हमारा क्या निकल रहा है, बॉबिल भैया शुरू हो रहा है, तो बॉबिल से शुरू होने वाले से क्या लगेगा, एन लगेगा। अगर कौन से वाले पार्ट में एरर है हमारे, ए वाले पार्ट में क्या है, एरर है, ए वाले पार्ट में एरर है। नेक्स्ट आ जाइए, इन इंडिया, भारत में there are many poors, no error. बताइए क्या होगा इसमें, भारत में there are many poors, Bharat में क्या है, बहुत ज़्यादा गरीब हैं या गरीबी है, बहुत ज़्यादा गरीबी है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, भैया ऐसे नहीं लगेगा। पुअर जो होता है आपका वो सिंगुलर भी होता है और प्लूरल भी होता है। क्या होता है, सिंगुलर भी होता है और प्लूरल भी होता है। ठीक है, तो हमारे कौन से वाले पार्ट में, सी वाले पार्ट में एरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the news is too good to be true, यानी कि जो न्यूज है वो इतनी अच्छी है कि इसको मानना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। क्या हो रहा है? मुश्किल हो रहा है। तो इसके लिए इनमें से ऐसा कौन सा सेंटेंस है जो सेम ऐसी ही मीनिंग देगा, ऐसा ही सेंस देगा। सेंटेंस बदलना है लेकिन इसका सेंस नहीं चेंज होना चाहिए। तो ए, ए है हमारा the news is so good that is can not be true, कि न्यूज जो है वो इतनी अच्छी है कि उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। The news is so good to be true, the this news is so good to be true truth. ठीक है, तो ये तो भैया बिल्कुल ही नहीं होगा। The news is so good that it can't be truth. तो कौन सा वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हमारा ए सही होने वाला है। कौन सा? ए। तो 50 के 50 क्वेश्चंस हो गए भाइयों, 50 के 50 क्वेश्चंस हो गए। ठीक है, तो मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। ठीक है, उसके लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और तैयारी करते रहिए। जिनकी रेस निकल गई है वो तो तैयारी करेंगे ही, जिनकी रेस नहीं निकली है वो भी हमारे साथ जुड़े रहेंगे। अगली बार रेस निकालेंगे और तब तक अपनी तैयारी को क्या करेंगे, मजबूत करेंगे। मेरे साथ आप, मैं वादा करता हूँ 50 जो मैं प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूँ वो 50 के 50 आप प्रैक्टिस सेट करवा कर लीजिए, बचेगा नहीं क्वेश्चन, क्वेश्चन एक भी बच के नहीं जाएगा, वही आएगा, पूरा छपेगा, ऐसे समझ लीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। वीडियो अगर अच्छी लगी है, क्वेश्चंस आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने जो भी साथी हैं आपके वो तैयारी कर रहे हैं क्लर्क की, ठीक है, और स्टोर कीपर की, तो उस उनके लिए भी ज़रूर ये वीडियो शेयर करें और उनसे उनके लिए कहें कि हमारे साथ वो जुड़े रहें। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।